हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel mission with Aakash में। आज हम आपको बताने वाले हैं इस वीडियो में Computer के मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस। दोस्तों, जैसा कि सभी परीक्षाओं में Computer पूछा जाता है, हम आपके लिए ऐसे क्वेश्चंस लेकर के आए हैं जो परीक्षाओं में बार-बार पूछे जाते हैं। तो आइए आज के चैप्टर की शुरुआत करते हैं दोस्तों, पूरा देखिएगा। आज का पहला क्वेश्चन है, एक निर्देश जो Computer को प्रोसेसिंग कार्यों को करने का तरीका बताता है कहलाता है। Input device, programs, memory modules, processor. यहाँ पूछा जा रहा है एक निर्देश जो Computer को प्रोसेसिंग कार्यों को करने का तरीका बताता है क्या कहलाता है? इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन बी, प्रोग्राम्स। आइए देखते हैं दूसरा क्वेश्चन, BIOS का अर्थ क्या है? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, ये कई बार पूछा जा चुका है दोस्तों। जैसा कि Computer में ज़्यादातर फुल फॉर्म पूछा जाता है, चलिए इसका ऑप्शंस देखते हैं। Binary input output system, basic input output system, basic input off system, all of above. BIOS का क्या अर्थ है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा option B, basic input output system. ठीक है, आइए बात करते हैं तीसरे क्वेश्चन की। एनालॉग लाइनों पर डिजिटल डाटा ले जाने के लिए उपयोग किया जाने वाला उपकरण क्या कहलाता है? Demodulator, multiplexer, modulator, modem. Analogue लाइनों पर डिजिटल डाटा ले जाने के लिए उपयोग किया जाने वाला उपकरण क्या कहलाता है? अगर आपको इसका आंसर पता है तो कमेंट करके बताइए दोस्तों। चलिए इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, मॉडेम। अगला क्वेश्चन दोस्तों, ये सभी ऐसे क्वेश्चन हैं जो एग्जाम में बार-बार पूछे जा चुके हैं। हम आगे भी आपके लिए इसी प्रकार की और भी वीडियोस लेकर के आएंगे Computer से रिलेटेड। जैसे आपकी SSC की एग्जाम हो गया, UPPCL का एग्जाम हो गया, कोई भी एग्जाम हो गया, सभी में Computer पूछा जाता है। चलिए चौथा क्वेश्चन है, लाइन द्वारा रन टाइम लाइन पर प्रोग्राम का अनुवाद और निष्पादन करता है। Compiler, linker, interpreter, loader. Line द्वारा रन टाइम लाइन पर प्रोग्राम का अनुवाद और निष्पादन करता है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, इंटरप्रेटर। आइए बात करते हैं पांचवें क्वेश्चन की।
आईबीएम का पूर्ण रूप क्या है? ये भी अच्छा क्वेश्चन है। आईबीएम का पूर्ण रूप क्या है? Internal business management, international business management, internal business machine, international business machine. IBM का फुल फॉर्म क्या है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा इंटरनेशनल बिजनेस मशीन। ओके, आइए बात करते हैं छठे क्वेश्चन की। आउटपुट डिवाइस का उदाहरण है। दोस्तों इस प्रकार के क्वेश्चंस बहुत पूछे जाते हैं परीक्षाओं में। आउटपुट डिवाइस बताइए, इनपुट डिवाइस बताइए। तो चलिए देखते हैं इसका सही आंसर। प्रिंटर, स्क्रीन, स्पीकर, इनमें से सभी। आउटपुट का मतलब होता है कि हमें कुछ प्राप्त हो Computer से। चलिए देखते हैं इसमें दोस्तों प्रिंटर भी हो जाएगा आउटपुट डिवाइस, जो कि हमें प्राप्त होता है इससे कुछ। स्क्रीन से भी हमको देखने को मिलता है तो ये आउटपुट हो जाएगा। स्पीकर से हमको सुनने को मिलता है तो ये भी आउटपुट डिवाइस हो जाएगा। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, इनमें से सभी। इस प्रकार के क्वेश्चंस तैयार कर लीजिएगा आप लोग, इनपुट डिवाइस, आउटपुट डिवाइस। आइए बात करते हैं सातवें क्वेश्चन की। एक Computer प्रोग्राम में एक दोष जो इसे सही तरीके से काम करने से रोकता है उसे क्या कहते हैं? बेफ, स्ट्रैप, बूट, बग। एक Computer प्रोग्राम में एक दोष जो इसे सही तरीके से काम करने से रोकता है उसे क्या कहते हैं? तो इसका सही आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन बी, सॉरी डी हो जाएगा इसका सही आंसर, बग। ठीक है, बग Computer प्रोग्राम को सही से कार्य करने से रोकता है। अगला क्वेश्चन, पर्सनल Computer की सिस्टम यूनिट में आमतौर पर निम्नलिखित को छोड़कर सभी शामिल होते हैं। Serial interface, microprocessor, disk controller, modem. तो इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन डी, मॉडम। अगला क्वेश्चन है नाइन्थ क्वेश्चन, Computer उपकरण को डिजाइन, कार्यक्रम संचालन और रखरखाव करने वाले कार्मिक को संदर्भित करता है। System analyst, programmer, peopleware, console operator. Computer उपकरण को डिजाइन, कार्यक्रम संचालन और रखरखाव करने वाले कार्मिक को संदर्भित करता है। तो इसका सही आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन सी, प्यूपिलवेयर।
आइए देखते हैं अगला क्वेश्चन। दोस्तों वीडियो पसंद आ रही हो तो वीडियो को लाइक करिएगा, अपने दोस्तों के साथ भी शेयर करिएगा। हम आगे भी आपके लिए इसी प्रकार के और भी क्वेश्चंस लेकर के आएंगे जो एग्जाम में बार बार पूछे जाते हैं। चलिए दसवां क्वेश्चन है, स्विचिंग उपकरणों के रूप में माइक्रो प्रोसेसर किस पीढ़ी के Computer हैं? पहली पीढ़ी, दूसरी पीढ़ी, तीसरी पीढ़ी या चौथी पीढ़ी? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, चौथी पीढ़ी। आइए देख लेते हैं ग्यारहवां क्वेश्चन, दूसरी पीढ़ी के कंप्यूटरों का विकास हुआ उन्नीस सौ उनचास से उन्नीस सौ पचपन तक, उन्नीस सौ छप्पन से उन्नीस सौ पैंसठ तक, उन्नीस सौ पैंसठ से उन्नीस सौ सत्तर तक, उन्नीस सौ सत्तर से उन्नीस सौ पचासी तक। इस प्रकार के भी क्वेश्चंस पढ़ लीजिएगा दोस्तों Computer के पीढ़ी से संबंधित। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, उन्नीस सौ छप्पन से उन्नीस सौ पैंसठ तक ये Computer की दूसरी पीढ़ी थी। आइए अब देख लेते हैं बारहवां question, most important question, Fortran is floppy translation, format translation, formula translation, file translation. Fortran is, Fortran क्या है? तो आइए इसका सही आंसर आपको बताते हैं, formula translation. Okay, next question, light pen क्या है? Optical input device, electronic input device, mechanical input device, इनमें से कोई नहीं। लाइट पेन क्या है? Okay, right answer option B, electronic input device है लाइट पेन। अगला क्वेश्चन, इंटरनेट कनेक्शन के लिए किस उपकरण का आवश्यकता है? Modem, NIC card, CD drive, joystick. बहुत अच्छा क्वेश्चन है, बहुत सिंपल क्वेश्चन है। उम्मीद करते हैं इसका आंसर सभी को पता होगा। कमेंट करिए, इंटरनेट कनेक्शन के लिए किस उपकरण की आवश्यकता है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा मॉडेम। अगला क्वेश्चन, एक Computer बूट नहीं कर सकता यदि उसके पास नहीं है, क्या नहीं है? आइए देखते हैं। Operating system, compiler, loader, assembler. एक Computer बूट नहीं कर सकता यदि उसके पास नहीं है।
क्या नहीं है? ऑपरेटिंग सिस्टम, ऑप्शन ए। अगला क्वेश्चन देखिए, एक और फुल फॉर्म है, एम आई सी आर का क्या अर्थ है? एम आई सी आर का full form magnetic ink code reader, magnetic ink character reader, magnetic ink cases reader, none of these. M I C R का फुल फॉर्म क्या हो जाएगा? तो दोस्तों इसका सही आंसर हो जाएगा option B, magnetic ink character reader. ठीक है, सो फ्रेंड्स आज की वीडियो थी Computer से रिलेटेड। आपको वीडियो के क्वेश्चंस कैसे लगे कमेंट करके बताइएगा। किसी भी प्रकार का सजेशन है तो आप बताइएगा कमेंट करके, और ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों के साथ भी वीडियो को शेयर करिए। अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। हम डेली आपके लिए इसी तरह की इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस लेकर के आते हैं। और हमारे कॉमर्स, अकाउंट्स, मार्केटिंग से रिलेटेड भी वीडियोस देखिए। दोस्तों UPPCL lekha lipik का एग्जाम में Computer के क्वेश्चंस मोस्ट इंपॉर्टेंट है, जो कि आपका Computer क्वालिफाई एग्जाम रहेगा। तो अच्छी तैयारी करिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक और इम्पोर्टेंट वीडियो के साथ। तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।